अन्न दान, वस्त्र दान, विद्या दान, धन दान, ये सारे दान इंसान के पुण्य के उसको भागी बनाते हैं। किसी भी चीज़ का दान जब आप करते हैं तो आपके मन को शांति मिलती है। श्री रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है कि परहित के समान कोई धर्म नहीं और दूसरों को कष्ट देने के समान कोई पाप नहीं। दान ऐसा कार्य है जिसके जरिए हम ना सिर्फ धर्म का ठीक पालन कर पाते हैं बल्कि अपने जीवन की तमाम समस्याओं को भी उससे निजात पा पाते हैं। अलग-अलग वस्तुओं के दान का अलग-अलग समस्याओं से जुड़ाव होता है, लेकिन बिना सोचे समझे गलत दान से आपको नुकसान भी हो सकता है। कई बार गलत दान से अच्छे बुरे ग्रह के परिणाम जो है उल्टे सीधे हो जाते हैं। सबसे पहले आपको बताती हूँ कि अन्न, वस्त्र और धातुओं के दान से आपको क्या फल मिलेगा। सबसे पहले अनाज का दान करने से जीवन में अन्न का अभाव नहीं होता। अनाज का दान बिना पकाए हुए करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। धातुओं के दान की अगर बात करें तो विशेष दशाओं में ऐसा दान उस व्यक्ति को करना चाहिए जिसका उसको जो प्रयोग की है। जैसे धातुओं के दान करने के लिए जो प्रॉब्लम आई आती है, जो मुश्किल प्रॉब्लम होती है, वो विपत्ति टल जाती है। वस्त्रों का दान की अगर हम बात करें तो इससे आर्थिक स्थिति हमेशा उत्तम रहती है। उसी तरह कपड़ों का दान करें जिस तरह के कपड़े आप पहनते हैं। फटे पुराने या खराब वस्त्रों का दान कभी भी ना करें। इससे इंसान को दान करने में आनंद मिलता है, उसे ईश्वर की असीम कृपा प्राप्त होती है, क्योंकि देना इंसान का श्रेष्ठ और उसको मतलब उस, उसके लिए सबसे पॉजिटिव चीज़ है। अगर आप भी अंदर से सच्ची खुशी महसूस करना चाहते हैं तो ज़रूरतमंदों को दान ज़रूर करें। आइए आपको आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप देती हूँ। अगर दान की कुछ भी क्लैरिटी ना हो, कुछ भी समझ में ना आए, तो आपको भगवान के आगे घी का दिया जलाकर सात अनाज का दान करने पर राहत मिलती है।